हेलो दोस्तों, क्या आप भी हमेशा फिट एंड फाइन रहना चाहते हैं? आप भी हेल्दी खाना पसंद करते हैं खाना, लेकिन इसीलिए नहीं खा पाते क्योंकि वो टेस्टलेस लगते हैं आपको। तो आज की रेसिपी आपके लिए है। ये इतना हेल्दी है और टेस्टी है कि आप एक बार इसे बनाकर खाएंगे ना तो हर बार इसी तरह से ही बनाएंगे। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। अगर रेसिपी पसंद आए ना दोस्तों तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। हमें एक पैन में ले लेना है दो चम्मच जितना ऑलिव ऑयल। आप ऑलिव ऑयल के बदले नॉर्मल कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। इसमें ना एक बड़ा चम्मच हम डाल देंगे सफ़ेद वाला तिल और इसे पाँच से दस सेकेंड के लिए रोस्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और चिली पाउडर, और ये है पनीर सौ ग्राम जितना। ये जो पनीर है ना, मैंने इसे घर पे बनाया है, इसलिए थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में ले लिया है। आप इसके बदले टोफू का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो मैंने इसमें चिली पाउडर डाला है वो मेरी पर्सनल चॉइस है, क्योंकि मुझे चिली पाउडर इसमें अच्छा लगता है। थोड़ा सा तीखापन हो जाएगा ना तो पनीर अच्छा लगेगा। लेकिन आप ना चिली पाउडर को स्किप करके काली मिर्च का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर ख़त्म हो गया था तो मैंने चिली पाउडर इस्तेमाल कर लिया है। अब मैंने ना इसमें डाल दिया है आधा कप जितना अंकुरित चना और आधा कप जितना अंकुरित मूंग। स्वाद के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे और इसे हाई फ्लेम पर भूनेंगे। हमें ना इन सब चीज़ों को कच्चा रखना है, बिल्कुल पकाना नहीं है, मतलब हल्का सा क्रंच आ जाएगा इसमें, तब तक इसे हाई फ्लेम पर पका लेंगे। और इसका जो थोड़ा सा पानी निकलता है नमक डालने के बाद, वो थोड़ा सा ड्राई हो जाए तब तक इसे चला लेंगे। देखिए ये हो गया है। अभी ये बहुत गर्म है, इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं, फिर इसकी प्लेटिंग करेंगे। अब एक प्लेट में ना हम ले लेंगे आधा कप जितना खीरा। ये सब जो चीज़ें ले रही हूँ मैं, ये सब सलाद की चीज़ें हैं, आप अपने पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये मैंने एक टमाटर लिया है, ये एक चौथाई कप जितना हो गया था। और इसका जो बीज वाला हिस्सा होता है ना, नरम बीज वाला हिस्सा, उसे मैंने निकाल दिया है। और ये एक प्याज लिया है मीडियम साइज़ का, इसे भी मैंने बारीक काट लिया है। ये थोड़ा सा गाजर है, सेम क्वांटिटी का ही है, मतलब एक चौथाई कप है। इसे भी मैंने, आप देख सकते हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में काटा है। ज़्यादा बड़े टुकड़े नहीं किया है मैंने, छोटे टुकड़े में रहेंगे तो खाने में अच्छा लगता है और आसानी भी रहती है।
एक छोटी चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है हरी मिर्ची। ये आधा छोटी चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ चाट मसाला। ये सारे जो मसाले हैं ना, ये आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। थोड़ा सा भुना हुआ जीरा भी इसमें मैंने ऐड कर दिया है और ये थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट है। काला नमक इसीलिए डाल रही हूँ क्योंकि ये जो सब्जियाँ हैं ना, ये फीकी लगेगी नहीं तो, इसलिए थोड़ा सा नमक डाल दिया है। और एक चम्मच हम इसमें नींबू का रस भी ऐड कर देंगे। नींबू का रस डाइजेशन में मदद भी करेगा और इसका स्वाद भी बढ़ा देगा, इसलिए इसे ज़रूर डालें। अब जो हमने पनीर और स्प्राउट को भून के रखा था ना, उसे इसके ऊपर डाल देंगे और थोड़ा से धनिया के पत्ता है ना, उससे गार्निश कर लेंगे। देखिए दोस्तों, हमारा हेल्दी और tasty recipe तैयार है। तो रेसिपी को ट्राई करें और उनको खिलाएँ जिन्हें हेल्दी खाना पसंद नहीं है, क्योंकि इसे देखने के बाद वो इस पर टूट पड़ेंगे खाने के लिए। तो इसी बात पर इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.